कि हैल्व एंड वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल तो आज इस वीडियो में हम लोको मोशन इन प्रोटो जोवा को पढ़ रहे हैं तो प्रोटो जोन्स में में थी टाइप का लोको मोशन मिलता है जो इसमें फर्स्ट होता है सिडियो पोडियल मॉवमेंट्स सेकंड होत इसमें सीलेटेड मुपमन्ट इसमें हम तीनों को को एक most करेंगी तो सबसे पहले हम पढ़ ले हैं स्यूडॉड पॉडियल मुपमेंट को고 to तो जो पुछ पॉडियल मुपमेंटि जो कैंसे होते हैं जैसी कि Amoeba जिसमें actoplasm और ändoplasm दोनों शामिल होते हैं Pseudopodia विबिन आकार के हो सकते हैं जो प्रोटोजयंस में सरीर की सता पर पाए जाते हैं इसके अलावा saugно-po19 data का निर्मान movement की direction में syасс' की streaming से होता है तो इसके बाद अब हम इसमें second type को पढ mai Race एट मढ़ेंटस तो flagellated moments कुछ protozoans जैसे की युगलीना होता है तो युगलीना में locomotion flagella की द्वारा होता है इसे ही हम flagellated moments के नाम से जानते हैं तो eukaryotic cell में flagella का structure जो होता है वो microtubular होता है इसके लावा flagella जो होता है flagella में microtubular जो होता है केवल जो origin होता है जहां से origin होता है flagella का वहाँ पर 9 प्लस 0 की arrangement में होता है और आम तोर पर जो protozoans होते हैं उनमें 2 से 4 flagella ही मिलते हैं flagella का जो basic function होता है वो organism को उसके major axis पर rotate करना होता है तो ये था flagellated moment इसके बाद अब हम पढ़ते हैं ciliated moment तो ciliated ये ciliary moment क्या होता है कि कुछ protozoans होते हैं जैसे कि पैरा मिशम हो गया तो पैरा मिशम में लोको मोशन जो होता है वो cilia के द्वारा होता है जिसे कि हम ciliary moment कहते हैं cilia जो होता है वो एक hair like structure है जो body surface में large number में produce होते हैं और जो cilia होता है वो मूल सरचना के basis में फ्लाजरा के समान ही होता है cilia जो होता है protozoans में lokomotion के साथ food capture में भी help करता है यानि कि जो cilia होता है ciliary moment होता है इसके थोप protozoans में इनके वशम लोको मोशन ही नहीं होता बलकि ये food capturing में भी help करता है so thank you friends I hope कि ये वीडियो आपके लिए help रहेगी इसी तरह की और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें